इसके पहले Amazon forest fire and now this new disease. क्या आपने सोचा है कि बार बार हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? आज हम इसी क्वेश्चन का उत्तर ढूंढेंगे। Hey guys, I am Nitish Prakash Surya and आप सभी का स्वागत है इस चैनल पर जिसका नाम है the random lesson. पूरे वर्ल्ड में अभी सिर्फ एक ही बात चल रहा है और वो है coronavirus. इंडिया में भी वही चल रहा है। स्कूल बंद है, कॉलेजेस बंद है, एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है, सिनेमाघर बंद है, एविएशन इंडस्ट्री पूरा टूट चुका है। सो आखिर मेन क्वेश्चन ये आता है कि आखिर हमारे साथ ऐसा बार बार क्यों हो रहा है। सो जो बेसिक क्वेश्चन है, व्हाट इज corona virus, कहाँ से आया, इसके सिम्टम्स क्या हैं, क्योर कैसे होगा, इस पे तो आपने कंटिन्यूअस कई सारी वीडियो देखी होंगी। मेरे ख्याल से हर एक चैनल इसके बारे में बात कर रहा है। अगर आप टीवी खोलते हो तो सिर्फ आपको वही देखने को मिलता है, पेपर, न्यूज़पेपर पूरा भरा पड़ा है। तो मैं आज उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, आप लोग बेसिक क्वेश्चन ढूंढ सकते हैं। Yes, precaution is very very important, आप लोग पूरे प्रिकॉशन में रहें, बहुत जरूरी है, जो गवर्नमेंट बोल रही है वो आप लोग करें। एंड आज मैं बात करने वाला हूँ जो इंडिया ने स्टेप लिए है उस थोड़े से उसके बारे में, एंड जो ह्यूमन का नेचर है, जो ह्यूमन का नेचर आता है, जो ऐसे खराब समय जब आता है हमारे पास तो हमें अपने बारे में बहुत कुछ पता चलता है, हमारे नेचर के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा बात करने वाले हैं। गाइस, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे दिमाग में आता है बार बार कि आखिर हमेशा हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्या ह्यूमंस हमने कुछ ऐसा गलत किया है, बहुत ही मेजर गलत किया है, गलती की है जिसकी सजा मुझे ये हम लोग को इस बीमारी के रूप में या फिर कुछ ना कुछ ऐसे देखने को मिलता है। तो जहां तक मुझे लगता है कि यस दोस्तों, हमने कुछ बहुत ही मेजर गलती की है, हमने नेचर के साथ खिलवाड़ खिलवाड़ किया है और उसी का सजा हमें इस कोरोना वायरस डिजीज के रूप में देखने के लिए मिल रहा है। हम लोग धीरे धीरे जैसे भी हैं तो आप लोग क्या है कि वाइल्ड लाइफ है या फिर इन्वायरमेंट है, उसका हम लोग क्या कर रहे हैं, बैलेंस बिगड़ता चला जा रहा है और वो हो रहा है हमारे ह्यूमन इंटरफेरेंस के कारण से। और हम सोचते हैं कि हम इससे बच जाएंगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। नेचर का एक अपना तरीका होता है अपने आप को बैलेंस करने का, and I think that this is going to one of the biggest जो नेचर अपना इन्फ्लुएंस दिखा रही है और उसको बैलेंस करने का। और मुझे लगता है कि आगे आने वाले टाइम में ये और ज़्यादा हार्श होगा जब अगर हम लोग अपने अभी भी इससे से सबक नहीं लिए तो। जो दूसरी बात मुझे बोलनी है दोस्तों वो है ह्यूमन का सेल्फिश नेचर। मुझे लगता है कि इंसान एक टाइम में सबसे समझदार जो है जानवर है ये पूरे प्लानट पे, इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा सेल्फिश भी है। अगर हम लोग अपने जान के ऊपर आते हैं तो हम लोग फिर कुछ नहीं सोचते हैं, चाहे वो कितना बड़ा भी डिस्ट्रक्शन हो। अगर एक तरफ एक आदमी को खड़ा कर दिया जाए और दूसरी तरफ सौ एनिमल्स को खड़ा कर दिया जाए और दोनों में से किसी के लाइफ एक को बचा सकते हैं, तो मुझे लगता है कि हम लोग हमेशा आदमी के लाइफ को ही चुनेंगे। हम लोग कभी भी जानवरों का जान का वैल्यू नहीं करते। यही हुआ अमेजन फॉरेस्ट फायर में, वहाँ इतने सारे जो जानवरों हैं उनकी उनकी लाइफ चली गई। एंड फिर भी हम लोग हमेशा ऐसा बोलते हैं कि we have to do whatever we have to do to protect a human life. लेकिन मेरा थोड़ा सोच अलग है, पता नहीं क्यों मैं ऐसा, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि ऐसे ज़्यादा नहीं कर सकते कि ह्यूमंस की लाइफ की बहुत ज़्यादा वैल्यू है as compare with an animal life. Animal life is equally important as मतलब जो मेरी फीलिंग्स है उनके साथ भी आती है।
तो मतलब ह्यूमंस इतने ग्रीडी हो चुके हैं आज के आज के टाइम में कि वो कुछ भी कर सकते हैं। एक तो हम लोग अपना पॉपुलेशन मतलब कि इतना ज़्यादा बढ़ा लिए कि हम लोग जो दूसरे जो इकोलॉजिकल सिस्टम है, जो दूसरे जो कल्चर है, उस पर बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहे हैं। We are polluting everything, समुद्र को पॉल्यूट कर दिया, हवा को, यहाँ तक कि हमने स्पेस तक को नहीं छोड़ा। तो ये सब जो चीज़ें हैं, मेजर रीजन जो मुझे लगता है कि वाई दिस मतलब कि जो ऐसा पैंडेमिक्स है वो हमेशा बार बार क्यों हमारे साथ ऐसा हो रहा है। एंड ये जो uh, मतलब कि आप देखो फ्लड्स देखो या फिर सुनामी देखो या फिर सूखा देखो, ये सब जब भी नेक्स्ट बार आता है तो पिछले बार से ज़्यादा घातक, ज़्यादा आक्रामक होके आता है और बहुत ज़्यादा लाइफ को क्लेम करता है। मुझे लगता है ये सब नेचर का एक तरीका है, नेचर का बैलेंस करने का खुद का तरीका होता है। और जब तक हम ह्यूमन अवेयर नहीं होंगे इस चीज़ को, ये सब बार बार हमारे साथ होता रहेगा। At this time while I am making this video, जो टोटल नंबर ऑफ केसेस हैं फ्रेंड्स एक लाख साठ हजार के पास पार कर चुका है एंड जो total death है वो 5800 का लिमिट क्रॉस कर चुका है। इंडिया में जो टोटल नंबर ऑफ केसेस हैं 100 के पार कर चुके हैं and this is only going to increase. लेकिन मुझे कहीं ना कहीं होप्स की किरण भी नजर आती है, जिस हिसाब से इंडिया ने प्रिकॉशंस लिए हैं, बैक टू बैक पहल किया है इस आ, मामले में, और यही इसका नतीजा है, रिजल्ट है कि हम लोग इतने कम आंकड़े पे सिमटे हैं। अभी तक जो कंटेनमेंट है वो 100 है। बाकी अगर इटली की बात करें, चाइना की बात करें, तो वहाँ पे जो केसेस हैं दिन पर दिन एक्सपोनेंशियल नंबर में बढ़ते चले जा रहे हैं। डेथ रेट की बात करें तो जिसको हम लोग मोर्टेलिटी रेट भी बोलते हैं, तो इसका जो मोर्टेलिटी रेट है, रेट है वो पहले 2% था, अभी डब्ल्यू एच ओ का नया गाइडलाइंस के हिसाब से मोर्टेलिटी रेट थोड़ा सा बढ़ सकता है, 3 एंड 3.5% इसका मोर्टेलिटी रेट रह सकता है फाइनली। एंड खास बात यह है कि ये बीमारी उसको ज़्यादा इफेक्ट कर रही है जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर है, यानी कि जो बूढ़े लोग हैं या फिर जिनका कुछ ट्रांसप्लांट हुआ है, ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, उनको ज़्यादा इफेक्ट कर रही है। तो वैसे लोग खास करके ध्यान दें। और अगर इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए जो बेसिक चीज़ कर सकते हैं आप, योगा वगैरह है या फिर आंवला जूस है, ये सब जो है आप बेसिक चीज़ें जो हैं, हल्दी वगैरह, हल, दूध एंड हल्दी, आप ये सब पी सकते हैं, ले सकते हैं। जो भी चीज़ आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करे वो चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं। अब बाहर की जो ये एक्चुअली बीमारी है, जो ये coronavirus है, वो कोई एक वायरस का नाम नहीं है, ये एक्चुअली ये फैमिली है, वायरसेस का पूरा फैमिली है जो आपको अटैक करती है। तो अगर आपके अंदर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा तो आप इसको बिल्कुल अच्छे से प्रोटेक्ट कर पाएंगे। So this is the basic idea behind corona virus जो कि मैं शेयर करना चाह रहा था। So guys, I live in MANIT which is NIT Bhopal, and यहाँ पे भी एग्जाम पोस्टपोन किए जा चुके हैं। हमारे जो मिड टर्म्स, हमारे जूनियर्स के एग्जाम होने वाले थे मिड टर्म, उसको पोस्टपोन किया गया है। इसके अलावा बाहर से जो मैं स्टेप्स बताऊं, और सारे पोस्टर्स बैनर्स लगे हुए हैं coronavirus के लेकर, क्या करना है कैसे नहीं करना है, हाथ धोना है, मास्क लगाना है, इन सब के ऊपर बैनर पूरे हर एक हॉस्टल में, हर एक डिपार्टमेंट में लग जा चुका है।
इसके बाद जो उन्होंने मेजर चीज़ किया है कि गेट पे जो एंट्री है, जो फूड डिलीवरी वालों का एंट्री था, स्विगी हो गया, जोमेटो हो गया, उनकी एंट्री उन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दी है। अभी अगर आपको ऑर्डर करना है कुछ तो आपको गेट पे जाके, मेन गेट जो है कैंपस का, वहाँ पे जाके आपको लेना होगा जब आपका फूड पार्सल है। इसके अलावा जो भी अंदर बाहर जा रहे हैं उनके लिए पासेस इशू किए गए हैं। फ्रेंड्स, जब भी ऐसा मुश्किल का समय आता है तो हमें अपने बारे में बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। ऐसे टाइम में हमें अपने आप को प्रूफ करना होता है एंड वही ये देश, वही ये टाइम अभी है कि जब हमें पूरा ऐसे वर्ल्ड पूरा परेशान है तो वो इंडिया की तरफ देख रहा है एंड we are, जो हम लोग बोलते हैं विश्व गुरु के रूप में आगे आने वाले हैं, तो हम लोग वो बिल्कुल रोल प्ले कर रहे हैं। एंड दुनिया ने यहाँ पे हैंडशेक को छोड़ के नमस्ते को जो अपनाया है, नमस्ते कहना सीखा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर बेसिकली कुछ पता पाया गया है कि जो सबसे ज़्यादा फैला रहा है डिजीज़ को वो है हैंडशेक एंड ह्यूमन कॉन्टेक्ट। जब तक ह्यूमन कॉन्टेक्ट में नहीं आ पा रहे हैं तो तब तक ये फैलने का बहुत कम चांस है। तो पूरा जो डोनाल्ड ट्रंप हैं और जो भी हमारे वर्ल्ड के लीडर हैं, जो मेजर लीडर है, उन्होंने नमस्ते को अडॉप्ट किया है। ये मुझे देख के बहुत अच्छा लगा। हमने एक मूवी देखी थी एयरलिफ्ट, उसमें जो दिखाता है कि अगर कुछ लोग इंडिया के बाहर फंस जाते हैं और उनको जब वापस बाहर वो चाहते हैं कि हम इंडिया में हमें बुलाया जाए तो कितना प्रॉब्लम होता है, कितने प्रोसीजर होते हैं, कितने कुछ प्रोटोकॉल्स फॉलो करना पड़ते हैं, ये सब हमने उस वीडियो में देखा था। लेकिन मुझे ये जान के बहुत अच्छा लगा कि जस्ट अभी मैंने news देखा था कि इटली में हमारे कुछ लोग फंसे हुए थे, इंडिया के कुछ स्टूडेंट फंसे हुए थे, इटली में हो गया और ईरान में हो गया। वहां से कल शाम को लगभग 450 लोगों को एयरलिफ्ट किया गया है and sudden to sudden back to back इतने फास्ट एक्शंस जो इंडिया ने लिए हैं वो बिल्कुल प्रेजेबल हैं। एंड uh, मुझे लगता है कि ये this is not a small thing. अगर हमने इसको इतना अच्छे से कंटेन किया है तो उसमें कहीं ना कहीं हमारे गवर्नमेंट को इसका thanks जाता है। एंड I hope कि वो इतना ही नंबर पर रुक जाए और ये, ये बुरा फेज आए वो पास कर जाए। सो, बात करना चाहूँगा यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट की। uh, मुझे लगता है कि वो रियली प्रेस के लायक हैं, जिन्होंने जिस तरह से कंटेन किया है इस चीज़ को और पहल की है इस चीज़ में, आगे आके एक रास्ता दिखाया है। मैंने भी एक news देखा था, उसमें जो दूसरे कंट्री के लोग हैं यहाँ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि यहाँ पे किस तरह से चेकिंग हो रही है, एयरपोर्ट पे कितना स्ट्रिक्टली चेक हो रहा है, स्ट्रिंजेंट कानून बन चुके हैं एंड बिल्कुल एग्जाम वगैरह को सबको पोस्टपोन किया गया है। सो, बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारा देश मतलब की बात किया जा रहा है। अगर मैं सोचता हूँ कि अगर ये सिचुएशन बहुत ही ख़राब हो सकती थी, वर्स हो सकती थी, पहले के केसेस में कैसे होता था कि जब एक दो हज़ार आदमी मर गया उसके बाद हम लोग बात करना शुरू करते थे। यहाँ पे सिर्फ केसेस अभी सौ के ऊपर गई हैं और अगर हम लोग अगर बिल्कुल प्रिकॉशन लेते हैं तो ये बिल्कुल सेफ रहेगा एंड इसको इसी पे कंटेन किया जाएगा। एंड मुझे लगता है कि ऐसा होना ही चाहिए, बिल्कुल ऐसा हम लोग कर सकते हैं और ये सब सफिशिएंट है। आप लोग अवेयरनेस बिल्कुल फैलाएं दूसरे में एंड मास्क और खासकर जो सैनिटाइजर है इसके बारे में ज़्यादा वायरल होने से क्या हो गया, इनका प्राइस काफ़ी बीस गुना प्राइस बढ़ गया है मास्क का, सैनिटाइजर पूरे मार्केट से ख़त्म हो चुके हैं। जो लोग इसे इन्फेक्टेड हो चुके हैं मास्क उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो लोग अभी सेफ हैं सुरक्षित हैं उनके लिए मास्क उतना इंपॉर्टेंट नहीं है।
So guys that's all for this video. आपको क्या लगता है अपना राय कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें, और अगर आपको वीडियो का कोई भी भाग अच्छा लगे तो वीडियो को please give a like and ये चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें। Uh, मैं back to back Thursday and Sunday को लाइव सेशन लेके आता हूँ, क्वेश्चन आंसर सेशन करते रहता हूँ कंटिन्यूअसली। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग uh, मतलब कि इसके बारे में अवेयरनेस फैलाएं, दूसरे को अवेयरनेस फैलाएं, पैनिक क्रिएट ना करें। लास्ट मैसेज मेरा यही है एंड आई होप टू मतलब कि सब कुछ स्वस्थ रहे और अच्छे से ये जो बुरा फेज आया है वो चला जाएगा, क्योंकि कोई भी वक्त टिक के नहीं रहता। यही मेरे आप सबसे मैसेज थी एंड uh, बस thanks everyone for watching this video. Have a nice day.